कि नमस्कार क्यूवाइं नेटवर्क में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं हेल्ग क्यूर वित अभाय राजकर में और हमारे साथ है प्रख्या सर्जन एवं कोरोनल उनिवर्सिटी युएसे लाइफस्टेल मेडिसिन में पीजडी उनमालिया लाइफस्टेल मेडिसिन के दॉक्र संदीब शर्मा के बारे में बता दू कि वो हमारे देश के उन चुनिदा लाइफस्टेल मेडिसिन एक्सपर्ट में से है जिनका उद्देश लाइफस्टेल में बदला ओकर हमें दवाई मुख एवं रोग मुख कैसे हो सकते हैं इसके बारे में जागरूप का फैल प्रवागत है और इन प्रोग्राम के माध्यम से जो हमारा उद्देश है वो ऐसी चीजों को आपको बताना जो सायद आपको नहीं पता हो और जो आप बीमारी से जूज रहे हैं उसमें करेंट में क्या चल रहा है क्या किया जा सकता है और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको देने की कोशिस करते हैं ताकि आप अपने बीमारी को ज्यादा बहतर से समझ वाएं और उसका ज्यादा अच्छे तरीके से सही उप्चार करवा पाएं कि आज का हमारा विश्य है विष्श है तो जो सीबो का मतलब क्या है तो जो सीबो का जो फुल फॉर्म है उसे कहते हैं इसमाल इंट्रस्टाइनल बेक्टिरियल ओवर ग्रूत इसका अगर आप हिंदी में देखेंगे तो इसे कहा जाता है ये छोटी आत में जिवाडियों का जो नंबर है वो बहुत ज़ादा बढ़ जाए तब उसे कहते हैं सीबो कहां पर होता है में इसमाल इंटस्टाइन में अभी ऐज़ पिच्चर है उसमने जिस भाग में दर्साया जा रहा है उसे मॉल इंटस्टाइन कहते है वो एक पाईप को बहुत अर्षा तरीकिवस्टेंगे वैसा ही इस स्ट्रक्चर कुछ होता है और यह इसको आप ज्यादा बहुत ज्यादा बढ़ जाए तब हम उसे कहते हैं इस्मॉल इंटस्टाइनल बैक्टेरियल ओब्रोथ यह एक एक आइडिया आपको मैं बता रहा हूं कि हम किस हमारे शेरीर के डाजेस्टिर सिस्टम के किस भाग के बारे में बात कर रहे हैं इस बिल्कुल अगर यह सवाल का जवाब दूम है तो हमारे हर जगह बैक्टेरिया हैं और उसी प्रकार से हमारे पेट में भी बैक्टेरिया होते हैं इनफेक्ट पेट में बहुत ज्यादा क्वांटिटिवे बैक्टेरिया होते हैं और अभी तक हम जो सुनते आ रहे हैं कि बै हम लोगों ने बहुत सारे एंटिबाटिक्स डवलप कर लिए हैं, तो वो बैक्टेरिया होते हैं, इसलिए तो हम एंटिबाटिक्स खा रहे हैं, मगर अभी तक सिर्फ आप बैक्टेरिया का बुराई बुराई है, खतरनाक है, बेकार है, बीमार कर देता है, हम लुण से बीमार में बीमार होते हैं, तो गया कारण है कि हम बिमार होते हैं, तो अगर मैं सीबो के प्रॉस्पेक्टिव से बात करूं सीबो के ध्यान रखते में बात करूं तो यहां पर क्या हो रहा है वह सब्द में ही इन्फॉर्मेशन चुपा हुआ है जिसे कहते हैं इस्मॉल इंटरस्टानल बैक्टेरियल ओवर ग्रोथ बैक्टेरियल ग्रोथ से प्रॉलम नहीं है जब बैक्टेरिया एक लिमीट से ज़्यादा ग्रोव कर जाएगा उसी को क्या कहते हैं बैक्टेरियल ओवर ग्रोथ तो यहां पर बैक्टेरिया तो है हमारे फ्रेंट्सिप उनके साथ एक नंबर है वो बकाइदे हमारे साथ तालमेल बैठा के रखते है कम हो जाएंगी तो दिक्कत जादा हो जाएगा तो दिक्कत गड़बड़ कब हो जाता है अगर आप हम कुछ ऐसे मेडिसिन खा रहे हों जो हमारे पेट के बैक्टेरिया को कुछ प्रकार के बैक्टेरिया को मार दें, दवाईयों के वज़े से, या फिर कुछ बेक्टेरिया हम कुछ ऐसा करें, कि वो जो कुछ बेक्टेरिया है, उनका नंबर जो है, बढ़ जाए, या हम बाहर से कुछ ऐसे बेक्टेरिया खालें, गंदा पानी पी लें, तब वो बेक्टेरिया का जो नंबर है, वो कुछ को छोड़ दे तो डिस्बैलेंस हो जाएगा किसी भी कारण बस हमारे गट में हमारे पेट में बैक्टेरिया का डिस्बैलेंस होना या कम ज्यादा होना हमेशा ही हमारे लिए खतरनाक रहा है यहां पर क्या हो रहा है बैक्टेरिया ओबर ग्रोथ हो जा रहा है अब यहां पर समझना पड़ेगा कि जो हमारा स्ट्रमाक है वह यहां पर जो over growth है हो कैसे गई हमारी इस small intestine में जो bacteria है वो इतना ज्यादा quantity में बढ़ कैसे गया इसका ये बास समझने के लिए आपको थोड़ा एक और चीजे समझने पड़ेंगी जिसको मैं भी समझाने वाल हूँ आपको उसे कहते हैं stomach acid ये जो stomach है वहाँ पर खाना पचाने के लिए हमारा body एक acid secret करता है एक acid निकालता है उसे कहते HCL hydrochloric acid hydrochloric acid क्या करता है खाने को तोड़ता है और खाने को तोड़ने के बाद वो जो acid है वो हमारे पेट में खाना को तोड़ा उसके बाद नीचे जाता है स्टमक डूडेनम जूजेनम उसके बाद सिकम कॉलन रक्टम तो डूडेनम और जूजेनम में जो पेट के बाद जो acid याता है वो क्या करता है बैक्टेरिया को मारता हुआ जाता है मताब आप यह समझ लीजे कि एक गार्डेन है वहाँ पे घास हुगी हुई है उस पे हमेशा डेली क्या होती है एक मशीन चलता है तो क्या करता है घास को एक बराबर से काड़ देता है वैसे हमारे जो स्टमक का acid है उसका एक काम तो खाना पचाना ही है नेकिन साथ की साथ इक अर काम करता है हमारे पेट वी कुछ एक बैक्टेरिया को मारता हुआ जाता है जाता है चलता है और इसा ही चलता आ रहा है और ऐसा ही ecosystem है कुछ bacteria मरते हैं फिर वो growth करते हैं फिर हमारा destruction को मार देता है और एक equilibrium चलता रहता है कितना मरेंगे और कितना growth होंगे उसका एक check है वह कम भी नहीं होते और ज्यादा भी नहीं होते यह हमारे अंदर का building mechanism है अगर इस mechanism में अगर इस mechanism में कुछ गड़बर हो गया उस समय क्या होगा ये bacteria का number या तो कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा अब आप समझते हैं bacteria का number यहाँ पर बढ़ कैसे गया तो थोड़ा देर पहले मैंने आपको बताया था पहले मैंने आपको बताया था stomach का acid जो है वो bacteria को daily basis पे मारता रहता है और bacteria growth करते रहते हैं और ये equilibrium maintain equilibrium maintain रहता है नहीं जा भी हम रिकॉर्डिंग चेरा बंद कर दो बिटा बंद कर दो उसको दादा संगीता बंद कर दो हाँ तो अभी आपको मैंने थोड़ देर पहले बताया था जो हमारा stomach का acid होता है उसका दो काम एक खाना पचाना दूसरा जब वो acid हमारे पेट के निचे लए भाग में जाता है तो वहाँ पे bacteria को मारता हुआ जाता है और ऐसा लाकों सालों से हो रहा है और ऐसे ही bacteria का number balance रहता है अब disbalance कब हो सकता है अगर आपका जो stomach acid है उसमें उसकी quantity कम हो जाए उसकी acidity कम हो जाए तब क्या होगा वो उतने bacteria को मार नहीं पाएगा इस बात पे मैं सब का ध्यान अकर्षित करना चाहता हूँ ध्यान से सुनिये मैं क्या कहा रहा हूँ अगर आपका stomach acid कम हो जाएगा या उसका pH कम हो जाएगा उस condition में वो जितना bacteria पहले मारा करता था उतना bacteria नहीं मार पाएगा और जब वो उतना bacteria नहीं मार पाएगा तब आपके small intestine में बैक्टिरिया का नंबर जादा बढ़ जाएगा और जब वो जादा बढ़ जाएगा उसी परिस्थिती को कहते हैं small intestinal bacterial overgrowth यह जो मैं explanation दे रहा हूँ यह बहुत high level का information ठिक यह बहुत सारी research में छपने के बाद refined होने के बाद प्रूब होने के बाद वो मैं बता रहा हूँ अब आते हैं कि condition डबल अब क्यों हुआ क्यों हमारा शरीर जो है उस बैक्टिरिया को बरावर नहीं कर पारा था एक कारण यह जो ज़्यादा था time कारण होता है मतलब मैं यह कहना चारा हूँ अगर आपको acidity है और मैंने फिर से बता रहा हूँ acidity में हमारे stomach का acid और pH कम हो जाता है इसके वज़े से acidity होता है तो ऐसा देखा जाता है जिन मरीजों को acidity की problem होती है उनको आने वाले समय में SIBO हो जाता है उसे कहते हैं small intestinal bacteria overgrowth अब क्या होता है चुकि आपको नाम acidity acidity पता है साथ में patient और बोलता है सर मेरे को पेट में दर्द होता है नीचे मेरे पेट में दर्द होता है तो डॉक्टर कहा देता हाँ तुमको acidity है उसी के दावई खार जाता है वो SIBO होता है डॉक्टर को पता भी होता है लेकिन मरीज वो क्या समाझ पाएगा कुछ समझ नीए पाएगा तो कई बार डॉक्टर बताते नहीं है कुछ educated patient होते है उसमें लिखा रहता है SIBO है तो उसको पढ़ लेते है तो अगर आपको पता है कि आपको SIBO है और आपको gastritis है तो यह दिखा ही रहा है कि आप जो anti-acid ले रहे है उसके वज़े से आपके stomach का pH कम हो रहा है उसके वज़े से ही उसका side effect क्या हो रहा है SIBO तो यह एक major कारण हो गया दूसरा कारण यह जरूर हो सकते है कि हो सकते ही आपने आपकी immunity ही कम हो कुछ ऐसी बीमारी होगी कि आपकी immunity लेबल कम हो तो उतने हमारी जो बैक्टेरिया जो generally हम acid से मारते हैं और हमारा body could control करता है वो control नहीं कर पा रहा है तो उस समय भी बैक्टेरिया बढ़ सकते है तीसरा करण यह भी हो सकते है कि आपका पानी ही गंदा हो तो major अगर आपको acidity के साथ सीबो है तो वो दवाई का side effect है अगर आप unhygienic condition में रहते हैं तो contaminated water हो सकता है और अगर आपको कोई ऐसी बीमारी होगी जो इसमें immunity कम है उस समय भी यह हो सकता है तो यह कुछ major कारण जिनके वज़े से आपको सीबो हो सकता है इसमें डॉक्टर साब patient को क्या दिक्कत आती है इसमें patient को हमेशा एक दर्द बना रहेगा लंबे समय टाइम कुछ मरीजों को इसमें loose motion होता है कुछ मरीजों को continuous बुखार बना रहता है और antibiotic खाते हैं तो ठीक हो जाता है फिर से हो जाता है कई लोगों कहते हमारे पेट में सूजन हो गया है अगर आपको acidity हो रहा है उसाथ में दर्द भी हो रहा है पेट में लंबे समय तक तो यह दिखा रहा है कि आपका बिमारी सीबो के डारेक्शन में जा रहा है या फिर चला गया है और अगर आपको acidity के साथ डॉक्टर एंटिवाटिक्स भी देने लगे तो समझ दीजे आपको सीबो तो ही तो modern medicine में फिर इसका इलाज कैसा करते रखता है बहुत बढ़िया सब्द से जब हमने समझ गया कि स्मॉल इंटेस्टानल बेक्टेरिया लोग उता है बेक्टेरिया बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो modern medicine में सीधा प्रैक्टिस है जो चीज बढ़ गया है उसको कम कर दो कम करने का हमारे modern medicine में हत्यार क्या है एंटिवाटिक्स आपको एंटिवाटिक्स देके आपका जो बेक्टेरिया ओवर ग्रोथ हो गया था उसको क्या कर देंगे कम कर देंगे ठिक आप एंटिवाटिक है बेक्टेरिया कम हो गया problem solved मगर जैसी आप एंटिवाटिक्स का dose खतम हुआ बेशिक कारण जिसके वज़े से बैक्टीरिय बढ़ा था वो तो सॉलूग नहीं मसлось नहीं को है वह पेटका ऐसी डीटी की फिर बैक्टेटिरिय बढ़े जाता है तो ज्यादा तर पेशिंट्स को कई शाइकल अन्टीबैटिक asidtics चलता है और यह बार बैक्टिरिया कम हो जाता है कि जो बैक्टिरिया बढ़ा था वो तो था साथ की साथ अच्छे बैक्टिरिया भी कम हो जाते हैं ऐसे पिशन को क्या हो जाता है वापीस से एसटी होने लगता और पेट और खराब होने लगता है तो मरीज एक गलत साइकल में फास जाता करती है वो बैक्टिरिय को तो मारती है साथ में हमारे कुछ अच्छे बैक्टिडिया जो गट बैक्टिरिय uh उनको भी मार देती है उसके वज़े से पेट के ़िद्ध होने लगेगा जाते हैं तो जो जो परोच है उसके साथ उसका side effect और यह permanent cure नहीं है क्योंकि एक जिसके वज़े से हमारा low stomach acid के वज़े से यह जो भीमारी हुई थी वह तो वहीं कि वहीं है stomach acid हमने पढ़ा है नहीं उसका cure किया नहीं है तो patient करने के बाद तो यह है modern medicine का अप्रोच तो यह एक्चुली और इसके कोई साइड रिफ्रेक्ट साब बता सकते हो modern medicines को अगर इस परिपेक्ष में मैं देखूं तो यहां पर क्या हो रहा है हमारे पास उस भीक्टेरिया को मारने का जो हमारा नेच्र्यय तरीका था स्टामक एश्ड से मारने का उस पे कुछ का मँख नहीं हो रहा है as a modern medicine के इस पास अभी हमारे पास क्या थरीका है उस भीक्टेरिया को मारने की वह quién talk होता carry यह तो दुनिया जहान यह तो बहुत कॉमान सी बात है हर को जानता है एंटिबाटिक्स खाएंगे तो उसका जो साइड इफेक्ट है वो होगा इस बीमारी में क्या होता है चुकि यह बैक्टिरियों फोड़ा सीवियर बीमारी है तो लंबे समय तक इसमें एंटिबाटिक्स चलते हैं तो पेशेंट के पेट को ठीक करने के हिसाब से दवाईयां दे रहे थे तो सीबो चली माली कंट्रोल हो गया मगर पेशेंट कॉंस्टिपेट्ट होने लगेगा उसको बहुत हैं बीमारी एक को खतम करेगा दूसरा नया बीमारी इजात हो जाता है तो यह इसका मतलब कि पेशेंट वो अभिमन्यु जैसा चक्रवियों में फस जाता है तो इस फसे हुए अभिमन्यु को निकालने के लिए एक लाइफस्टेल मेडिशिन एक्सपर्ट के बारे में आप क्या सला देते हुए मैं सबसे पहले आपको यहीं सला दूँगा कि मैं बस सबसे पहले पर में स्टाक करने वाली चीजering उसको छोड़रे मतलब आपका सवाल होगा सर इतना असान होता एंटी चोड़ देना तो बाती क्या थी हम कोई शॉक से तो खा नहीं रहें तो मैं आपको शला दूँगा कि हम एंटी एसिड खा क्यों है क्यों कि हमको बूला गया कि आपका स्टमक में एसिड बहुत जादा है और मैं फिर कह रहा तो आप जैएंब में उस चक्र में पेट पैट में इत्हला ज्यादा स्पाओं होता है कि वह थोड़े डेख लिए वह इधर होझाता है तो जहां तक रही बात जब starting ही low stomach acid से तो अगर आप anti-acid खा रहे हैं तो आपको सबसे important है lifestyle तरीके से आपको सबसे पहले अपना acidity का इलाज करना पड़ेगा क्योंकि जब तक वो नहीं इलाज इलाज नहीं होगा और अगर आप मेरी पहली वीडियो देखेंगे तो मैं पहले बताएं करीबन वो पांसे च्छे मैने का time का course है तो जब तक आप वो treatment में नहीं आएंगे तब तक आपका antibiotics नहीं चूटेगा तब तक आपका anti-acid नहीं चूटेगा एक बार अगर चूट जाता है तो आप एक autopilot मोड में चले जाते हैं मतलब आपका stomach acid का pH बढ़ जाता है stomach acid बढ़ जाता है और जो नेचरली वो बैक्टेरिया माने का जो system चला रहा है हमारे इतने सालों को रोडों सालों की human development में वह वैसा वापी से चला जाएगा body autopilot मोड में आ जाएगा और यह पूरा cycle ही टूट जाएगा मतलब सीबो क्लिए antibiotic लेंगे antibiotic चकर में फिर से आपका acidity होगा फिर असर होगा फिर लेंगे यह cycle ही टूट जाएगा और ऐसा देखा जाता है इस तम पेट की बिमारी वारा patient सालों साल तक दवाईयां खाता रहता है एक मैना दो मैने एक स उसका प्रॉलम चल रहा है बाच में उसको तिन-चार बिल जाएंगे चूरन बावा मिल जाएंगे कि हमारा वाला भी खालो तुम डबा ऐरुवेद का आज कर एक नया फैशन चला एरुवेद में डबा बेचने वाला हमको फोन करिए यह नंबर पर और डबा ले लिजी हमा थिस चाहते हैं आज को सब्सक्राशा वाल जाए नंगा पर षाब में खाहते हैं गुमार के पेशेंट वाल्ति ले चला जाना लेया यहां पे क्या हो रहा है बेसिक प्रोलम जो पेशिंट का है वह ही तो है कि वो फ्ल्ब तो निए वर तो डाय को सकता नहीं हो रहा है और जो यह tasty दो यहां पर मुझी समझश things को चुछ और चाल रहे और तो उनका दादा पर दादा वाला जमाना चला गया दादा पर दादा की जमाने में हैवी एंटिबैटिक्स नहीं थे तो गलती से वह आले साइकल में मत चले जाना अपनी दादा पर दादा वाले में ठीक है अगर आपके पास टाइम मसीन हो तो आपनी दादा पर दादा की ज जमाना चली नहीं रहा ना अभी तो modern medicine का जमाना चल रहा है आपको छीख भी आ गई तो इतने हैवी एंटिबाटिक चलते हैं जो पहले के बड़े-बड़े बीमारी उमें नहीं चला करते थे क्योंकि हम लोग एंटिबाटिक एक टेजिए जया रहें तो आप गलती से दादा-पर दादा वाला ये जो आपका जो शलाह Okay मत पढ़ना और उसकी दादा-पर-दादा के जमाने में इतने खतरनाना के एंस्ट अप जिंदाओ में में आप इस समय पे हैं तो बस आप मेरी यह बात अगर आप समझगे कि आपका स्टमक अइसिड में इस्टमक में एसीड कम हो रहा है उसी का जो है भुकतान भुगत रहें है चाहे वह सीबो हो चाही हो डिप्रेशन हो यहां तक रहे हैं लाइफस्टाइल में क्या सला दूंगा तो मैं आपको यह सला दूँगा कि आप हैवी प्रोटीन डाइट ना लें कुछ दिन के लिए नॉज़ पूरा बंद कर दें और स्टार्च बेस डाइट पिया जाएं चाहे वो पोटेटो जो राइस हो चाहे वो स्वीट पोटेटो हो कुछ दिन के लिए समें आई है और वाटर बेस्ट फूट सर वाटर बेस्ट जो जिसमें पानी ज्यादा होता उसको खाईए तो आपको रिलिफ मिलना चालो हो जाएगा और जो हाड़कोर पेशेंट हैं उनको तो इन चंद सब्दों में इलाज बताए नहीं जा सकता है क्योंको इलाजी करीवन पांच-छे मैने का होता है तो मैं बस आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि हमको जाना किधर किस डारेक्शन में जाना है सर इसमें और कोई आहर का आहर का रोल है ना मैं बना हमको हाई प्रोटीन लेने ही नहीं है यहां क्या है स्टार्च बेस चीज़े खाए लेकिन ये सला जो है वो कौमा सबको दिया नहीं जा सकता है कुछ सुगर के पेशेंट है कुछ बीपी के पेशेंट है तो क्या हो रहा है एक जर्नलाइज एंसर में कुछ दे ही नहीं सकता क्यूंकि अलग बसाम आपको एक आईडिया दे सकता हूं कि हां यहां से स्टार्ट करना अगर आपको पुछ धिन के प्रोटीन चोड़ के देखो तो आपको रिलीफ मिलना चालो हो जाएगा अगर आपको प्रोटीन चोने से रिलीफ मिल रहा है तो यह प्रूफ कर रहा है कि जो मैं बता रहा हूं बिल्कुल सही है ठीक अब 6 महने का इलाज तो मैं चंद ऐसे इसमें बताना पॉसिवल नहीं है बस मैं आपको एक डारेक्शन दे रहा हूं आइडिया से समझाया आपने कुछ फूर लेना है वहीं बताया और सबसे में चीज जो है वह आपको प्रूटीन चोड़ना परेगा और नॉन्वेज और जो दूद तो लेना ही नहीं चाहिए जैसे आपका कहना है इसके अलावा और कुछ छोड़ना चाहिए उन्होंने कि मैं पोला ना यह यहां पर क्या है कि मुझे पता कौन से हो होना है तो चैक्ट मैं सब्दों पर बता ही नहीं सकता ठीक है और कि आपने इतने जटल विशे को बहुत आसान तरीके से समझाया मैं चाहता हूं कि हमारे जो भी दर्शक है यह इसका लाब उठाए धन्यवार टोक्तर तो थेंक यू अर्विवन है वनाइस डे